एक प्रार्थना है जो भावुक जन, भक्त जन भावुकता में गलती ना कर दे और सावधान रहे। जैसे किसी भक्त ने अभी जब आ रहे थे तो पोस्टर लगवाए हुए, थोड़ा सा अनुमति लेने की आवश्यकता है। हमारे यहाँ कहीं ये पोस्टर ये सब इसके योग्य नहीं है। और दूसरी बात, उसमें राधा नाम लिखा है जो हमारा प्राण है, हमारा जीवन है। वो जब फट के नीचे गिरेगा और पैरों के नीचे आएगा तो तुम्हारे सुकृत नष्ट हो जाएंगे। तो आप आए हो लाभ लेने और हो गया नुकसान। इसलिए सबसे प्रार्थना है, कोई ऐसी भावुकतावश क्रिया मत करो जो तुम्हारे सुकृत को नष्ट कर दे। यहां आने के पहले तुम्हें सत्संग सुनना चाहिए, उसका मनन करना चाहिए, फिर तुम्हें पता चलेगा कि हम कैसे रिझाएं vrindavan धाम को, vrindavan के लाडले युगल चंद्र को और उनको प्यार करने वाले रसिकों को। थोड़ा भी मनमानी आचरण अहंकार का बढ़ावा दे सकता है, आपसे ऐसे अपराध करा सकता है जो आपको लगता ही नहीं कि अपराध है। इसलिए सबसे प्रार्थना है कि कोई ऐसी छवि, कोई ऐसा नाम, कोई ऐसी बात, जैसे कल आ रहे थे तो गली में श्रृंगार में लिखा था प्रेम रस, आगे भूल गए कुछ कुंज, प्रेम रस कुंज या प्रेम रस दायिनी कुंज, ऐसा जो भी, बिल्कुल नहीं। प्रेम रस ये प्रियाजू का नाम है, चाहे राधा बोलो चाहे प्रेम रसदायिनी बोलो। प्रेम रस वाहिनी लिखा था, प्रेम रस वाहिनी, हमें अच्छा नहीं लगा। आप लोग क्या सत्संग सुनते हैं, लिखना जरूरी है। दूसरी बात, जैसे आप मयूर बनाए तो जिस मयूर पंख को हमारे ठाकुर माथे पे धारण करते हैं, अगर उस पे पैर पड़ गया तो हम उपासक हैं, हमारा हृदय दुखित होगा। ऐसी कोई भी कलाकृति जमीन पर, कोई नाम, कोई रूप ऐसा ना लिखिए जिसको देख करके हमारा हृदय दुखी हो। दुखी का मेरे आराध्य देव संबंधी ऐसा नहीं होना चाहिए। आप सुंदर फूल बनाइए, और भी आकृतियां हैं, और सुंदर चौक पूरिए, और जबान से खूब नाम कीर्तन कीजिए, हृदय में रूप बसाइए, इससे आपका लोक परलोक सब मंगल होगा। बाहरी दिखावे की थोड़ी भी बात यहां आपको लाभ नहीं लेने देगी, ध्यान रखना।
यहाँ आप लाभ नहीं ले सकते, और जगह आपको हो सकता है कि भाई यहाँ नहीं मिल सकता। यहाँ तो शुद्ध भाव को आप समझो, अगर भाव को नहीं समझ पा रहे हो तो चुपचाप बैठे रहो, सुनो, भाव जागृत हो जाएगा। तो यहाँ भी और गली में भी जो भी जैसी अच्छा है, बंदनी है, इसी बहाने रात भर जग कर आप वो रचना करते हैं चौक आदि की, तो आपको तो लगता है कि ये शरीर पर साथ में प्रिया प्रीतम होते हैं, उन्हीं का सारा ये स्वागत हो रहा है, उन्हीं की महिमा है, पर उनका नाम, उनका रूप, कोई भी ऐसी बात जो आपके आंतरिक भाव का अपहरण कर ले, ऐसी मत चेष्टा कीजिए।